हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ वाइस ऑफ अमेरिका वाशिंटन में खुशाम दीद मैं हूँ साक्प अलिस्लाम और मैं हूँ सारा जमान इसलामबाद में मजभी जमातों का धरना जमूरी हक का इस्तमान या उसके तजावस इस पर हम बात करेंगे आज के शो में प्रोग्राम में और भी बहुत कुछ शामिल है शुरू करते हैं व्यू थ्री सिक्स्टें अफगानिस्तान में अगला साल कैसा होगा जेनरल जान निकलसन से खुसूसी गुफ्तगू डिली की खवातीन अपने शेहर में कितना महफूज महसूस करती है और मेरिन पाकिस्तान में सुचे गोटे की कहानी अगास करेंगे वाशिंटन डी सी से अमरीकी सदर डॉनल्ल ट्रॉंप एशिया का बारा रोजा दोरा मुकमल कर रहे हैं जहाँ फोकस तिजारत और सक्यूर्टी पर रहा लेकिन वेतना में एशिया पसिफिक एकनॉमिक कोपरेशन के सरबरा इजलास के मौकर पर रुसी सदर विलादमिर पूटिन के साथ उनकी एक मुक्तसर मुलाकात ने तوج्जो एक मरतबा फिर अमरीकी इंतखाबात में रूस की मुदाखलत के मौज़ो के तरफ कर दी है मज़ीद तफसिलात लेंगे नदीम याकूब से नदीम रूस और अमरीका के सुदूर के दर्मयान इस मुलाकात में इस साल के इंतखाबात के बारे में क्या बाचित हुई सदर जब रोञाना हुए वियतना मेटनाम से तो अपने जहाँज पर अख़वारी नमाइनदों से बात करते हुए उन्हों ने जो सदर प्यूटिंड है उनके छाहत मुलाकात का हवाला देते हुए कहा कि मैंने जब सदर प्यूटन से बात की तो उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने मुदाखलत इंतखाबात में नहीं की जो इस मुलाकात के हवाले से इस इशू पर जो खास उनके वर्ड्स दे सदर ट्रम्प के वो मैं आपके लिए कोट करना चाहरा हूँ जब वो ये बात कहते हैं तो दुरूस्ती कहते होंगे मेरा ख्याल है कि वो इस बारे में बेज़ती महसूस करते हैं जो हमारे मुलक के लिए अच्छी बात नहीं यह जो खास इशू है और उनकी दोनों की जो मुलाकात है उसको यहाँ पर वाशिंटन में मुबसर इन कैसे देख रहे हैं इस बारे में हमने एक रिपोर्ट तर्टीब दिया आईए पहले वो देखते हैं सद्र ट्राम्प और सद्र प्यूटन के दरम्याल अग्तदा में हफ़ता एशिया पैसिफिक सर ब्राक कॉनफरंस के मौका पर गहर रस्मी मुलाकात हुई हफ़ते के रोज एक प्रेस कॉनफरंस के दुरान सद्र ट्रंप ने कहा कि उन्हें अमरीकी हसास इदारों की रिपोर्ट्स पर यकीन है जिन में कहा गया है कि रूस ने अमरीका के सदार्ती इंतखाबात पर असर अंदाज होने की कोशिश की थी उन्हें ने यह भी कहा कि अब वक्त आ गया है कि ज्यादा आहम मौामणा की जाने बढ़ा जाए मैं ये महसूस करता हूँ कि रूस के साथ हर वक्त लड़ाए जगड़े की बजाए दोस्ताना तालुकात हमारे लिए और पुरी दुरिया के लिए एक असासा है ना के बोच उन्हें ने कहा कि उनके पेशरो बराक उबामा और वजिर खारजा हिल्री क्लिंटन अमरीका रूस तालुकात को री सेट करना चाहते थे मगर वो कामयाप ना हो सके अमरीकें गिजामिया इस बात का आयादा कर रही है कि सदर ट्रंप आलमी नौयत के मामलात पर रूस के तादून के खाहा है अब वाकि इस मौज़ूस हट कर आगे बढ़ने की ज़रूरत है मेरा ख्याल है कि सदर की तवज़ू ज़ादा हम वामलात जैसे शमाली कोरिया और शाम पर है जहां में रूस के साथ मिलकर उश्टर का मकासित के लिए काम करना होगा जो कि इस वक्त बहुत आहम है तहम C.I.A. के साबिक डारेक्टर जान ब्रैनन और नैशनल इंटेलिजन्स के साबिक डारेक्टर जेम्स क्लैपर ने इतवार के रोज सिनन को बताया कि रूसी और चीनी राहमा बड़ी खुश उसलूबी से सदर्टरम्प पर असर अंदास हो रहे हैं और ये फर्द कर लेना कि रूस दुनिया के बेहतरी मुफदात के लिए काम कर रहा है अमरीकी सेक्यूरिटी के लिए खतरनाक साबित हो सकता है रूसी मुदाखलत के हवाले से अमरीका में तहकीकात जा रही हैं और इनमें एक तहकीक जो है वो स्पेशल काउंसल रॉबर्ट मिलर कर रहे हैं और जिन अफराद के बारे में तहकीकात की जा रही हैं उनमें सदर्टरम्प के साबक मुशेद माइकल फ्लिन भी शामिल है गुजशता रोज वाल स्ट्रीट ने अपनी एक अख़़ार में इनकिशाफ किया है कि रॉबर्ट मिलर जब तहकीकात कर रहे हैं माइकल फ्लिन के रवाबत के हवाले से तो एक चीज सामने आई और वो ये थी कि माइकल फ्लिन ने तुरकी के साथ मुबहरना तोर पर डेड़ क्रोड डॉलर के एवज एक मनसूबा बनाया कि वो तुर्क रहनुमा फतेवला गुलन जो कि अमरीका में रहाइश पजीर हैं उन्हें अगवा करके तुरकी के हवाले करेंगे वाशिंटिन में जो तुरकी का सफारत खाना हैं उन्होंने इन इल्जाबाद की तरदीद करते हुए कहा है कि ऐसा कोई मनसूबा जो है वो नहीं बनाया गया था ये बिलकुल बेबुनियाद इल्जाबाद हैं गलत हैं और शरमनाथ हैं नदीम याकूब हमारे साथ तेके अपरे धिल से थैंक्यू नदीम और अब पाकिस्तान इसलामबाद में गुजचता बुद से मजभी और सासी जमात तहरीक लबैक या रसूल अल्ला का इhtजा जारी है जिससे शेहरियों को सख्त मुश्किलात का सामना है इस बारे में देखते हैं मुहमद इश्टियाक की रिपोर्ट और फिर अपने आज के मेमान से इस मौमले के कुछ एहम पहलों पर बात करेंगे मजभी और सियासी जमात तहरीक लबैक या रसूल अल्ला के कारकौन और हामी गुज़चता बुच से इसलामाबाद के मरकजी दाखली रास्ते पर धरना दिये बैटे हैं हमके इंटेस्स डिल हो रहे हैं रास्ते में आ रहे हैं कोई जगा नहीं हमें मिल रहे हैं इसलामाद से भी रास्ते बंदें ये तरह रहे हैं लोगों नहीं आर जगा पे हमारे इदर इदर अधना यूनिवस्टियां चाल रही हैं ना कुछ और पूरा पकिस्तान ने बंद किया हुआ है देखें जी पहरी बात यहा है कि जब रहस्ते बंद होते हैं तो मरकीर में चैल कर्मियों कर्स्तमर आता ही नहीं अताब यह तो बहुत कम आता है लोगों को बड़ी मुश्कलाइत होती हैं करोबारी लियास से बहुत बुरे आलाइट है इतजाजी रैली में शरीक रहनमाओं का मतालबा है कि हकूमत खत्म नबुवत से मुतलिक हलफ नामे में की गई मुबयना तबदीली पर सबसे पहले वजीर कानून जायद हामित को मनसब से अलग करे तो फिर बात चीत की जाएगी लेकिन हकूमत में शामिल ओदेदार इस मुतालबे को मुस्तरद करते हूए कहते हैं कि हलफ नामे में तबदीली की निशान रही के फौरण बाद ही तमाम सियासी जमातों ने मुत्तफिक का तोर पर एक तर्मीम करके पुराने हलफ नामे को बहाल कर दिया था इन लोगों ने जान बूच कर मुलक में अफरा तरफी पहलाने के लिए खत्म नभूत के मामले को छेड़ा है और हम लोगों को सड़कों पे आने के लिए नोगों ने मजबूर किया है तो हैंशालला हम यहाद बेठे हैं जब तक कि जो वजीर कानून है उसको मौतल नहीं क इस खुद नोटिस लेते हुए मुतलका हुकाम से जवाब तलब किया है तहाम शेरी इस से मुतमेन नजर नहीं आते विफवाकी वजीर दाखला एसन अकबाल के चुके हैं कि हुकूमत चाहती है कि मुजाकरात के जरिये इस मसले को हल किया जाए तहाम ताहल इस सलसले में कोई पेशरफ नहीं हो सकी है मुहमर इस्टियाक वैस्टफ अमेरिका इसलाम अबाद इस वक्लाहुर से हमारे साथ हैं Human Rights Commission of Pakistan के चेर्मेन डॉक्टर मेहदी असन डॉक्टर मेहदी वल्कम टू वियू 360 जमुरियत में सब जानते हैं मानते हैं कि इतजाज का हक हासल होता है लेकिन यहां वुज़रा और उनके खांदानों को धंकिया दी जारी है और मतालबात पूरे ना होने तक मजाहिरी न अलान कर चुके हैं कि वो वही रहेंगे तो यह सर्फ एतजाज तो ना हुआ देखे बात यह है कि पाकिस्तान में मजब परच्टी जिस तरह परवान चड़ी है और उसमें रोज बर रोज अधाफा हो रहा है उसकी मौजूदगी में हकूमत का रवाया ना सिर्फ इस हकूमत का बलके माज़ी में भी जितनी हकूमते नहीं जब भी कोई मजबी इशू पर कंट्रोवर्सी शुरू होती है तो हर हुकूमत का रवाया जो है वो माज़गत खाहना हो जाता है और क्यूंके मौजूदगा ह्कूमत बहुत कमजूर हकूमत है बलके कहीं नदर नहीं आ रही आजकल कोई हूमत है भी पाकेसान में इसलिए लिए लंबाना किसी भी मजबी गृप हो या कोई सियासी गृभ हो उनके लिए बहुत आसान है तो अब ये देखें कि जिस तर अब भाश्य किया जा रहा है हुकूमत को तुमे जाना चाहूंगे कि अकलियतों के हुकूक के इतबार से और लॉइंड ओर्डर के इतबार से अगर इन दो एंगल से इस मामले को देखा जाए तो क्या जिमेदारी इस वक रियासत अदा कर सकती है आपने का हुकूमत कही नजर नहीं आ रही लेकिन अगर सिर्फ एक लीगल फ्रेमवर्ग से देखा जाए तो इन दो इस पर क्या जिमेदारी बनती है देखिए बात ये है कि अगर रास्ते खोलने की जिमेदारी तो हुकूमत पे है ना मेरा अपना जाती तजर्बा है मैं अभी एक दुम्रों पहले इसलामाबाद से आया था तो दोनों शेहर मुकमल तोर पे बंद किये हुए हैं इनों मेरावल पिड़ी भी और इसलामाबाद भी तो ये जो है सिलसला ये इस से ही जाहिर होता है कि आप मजब का मजब परस्ती का मजारा करते हुए मजब के नारे पे जो कुछ मर्जी कर लें उस पे हुकूमत का रविया हमेशा महजरत खाना हो जाएगा और जहां उनको सक्ती करनी चाहिए वो भी करने को तैयार नहीं है तो क्या हल आपको नज़राते है इस मामले का एक शखसे जिन से बात हुई हमारे वोईस अफ अमेरिका के रिपोर्टर की उनने का कि अदालत को फैसला करना चाहिए हुकूमत कुछ करेगी तो इस पर जाम लग जाएगा हुकूमत कहती है कि उनको खच्चा है कि अगर जबर्दस्ती हटाया गया तो मामला मजीद बिगड जाएगा तो आपने का माज़रत खाना रविया होता है हुकूमत खुद कह रही है कि हमें डार रहे के जादा मामला खराब ना हो जाए हल कैसे होगा फिर ये देखे बात ये है कि हुकूमत का फर्द होता है कि वो बहुत अच्छी बात है अगर वो बाचीद से हल करना चाहते हैं लेकिन अगर बाचीद से हल नहीं हो रहा तो उनको सक्ती करनी चाहिए जो वो करते रहे हैं माजी में भी होता था और अब भी अगर जरूरत है तो पे अमल कराना तो उनकी जिम्मेदारी है, रास्ते खोलना उनकी जिम्मेदारी है, अवाम को जो मुश्किलात हैं उनको दूर करना उनकी जिम्मेदारी है, और जहां तक मजभी नारों का जिकर है, उसका जहां तक मसला है, पाकिस्तान में 95 फीसद के करीब लोग मुसल्मान है और उनका जो इमान है उनका जो अकीदा है जो मसलक है उनके वो उसके मताबिक अपनी जिन्दगी गुजारने के लिए आजाद है उसमें किसी को दखल देने की जरूरत नहीं है और ना कोई दखल देने का मजाद है तो मैं यह समझता हूँ कि मजभ परस्ती के नाम पे इस कुस्म के हालात पैदा करने में अगर हुकूमत नाकाम हो जाती है लॉइन डॉर्डर बाहल करने में तो यह हुकूमत की कमजोरी है और मौजूदा हुकूमत जितनी कमजोर है उसके लिए किसी दलील की दरूरत नहीं है वो नज़र आती है हुकूमत कहती है कि वो निगोशियेट करी है हुकूमत पंजाब इस मामले में एक इंट्रलोक्यूटर का करदार अदा कर रही है जब वुजराओ को और उनके खांदानों को धंकिया मिलने लग जाए तो फिर जो हुकूमती एहल कारें उनके पास क्या आप्शन्स बचती है किसके पास वो जाएं क्या उदालत करूफ करना चाहिए नहीं अदालत से आप हुकूमत नहीं करवा सकते अदालत पे और फाउच पे कुछ जएदा डिपेंड करने लगें हैं पाकिस्तान के अवाम अदालत का काम जो है वो हुकूमत करना नहीं है या हुकूमती फैसले करना नहीं है अदालत तो अगर कोई तराजा हो जाए तो उसका फैसला करती है मैं ये सबचता हूँ कि हुकूमत को अपनी रिट बाहल करने की जरूरत है जो इस वक्त मज़र नहीं आ रही मौजूज़ा हुकूमत की रिट कहीं भी आपने का 95 पीसद जो पाकिस्तानी है वो मुसल्मान है इस धरने से थाबित किया जा रहा है और क्या पैगाम दिया जा रहा है पांच पीसद जो अकलियतें पाकिस्तान में रहती है उनको इसमें उनको ही नहीं दिया जा रहा मैसिज़ बलके ये मैसिज़ ये है कि एक छोटा सा ग्रूप और छोटा सा ग्रो जो है वो मजब के नाम पे मजब का नारा लगा के अपनी जो भी उनकी खाइशात हैं या पालिसी ने उसके मताबिक हुकूमत को फोर्स करने की एहलियत रखती है क्योंकि हुकूमत जो है वो कमजोर है और उसकी रिड़ जो है कहीं नज़र नहीं आ रहे अब बात अफगानिस्तान की जहां लड़ाई की शिदत में मौसम सर्मा के दोरान आम तोर पर कमी आ जाती है अफगानिस्तान में अमरीकी फोर्च के कमांडर जनरल जॉन निकलसन ने वोईस फ़ अमेरिका से खुसी गुफटुकू में कहा है कि अगला साल कैसा होगा इसका दारुमदार बड़ी हद तक पाकिस्तान पर है और इसके साथ तावन को फरोग देने के लिए अमरीकी वज़र दिफार जिम मैटस जल्द इसलामाबाद जाएंगे हमारी हकूमत अवामी सता पर इस पर बात नहीं करेगी कि पाकिस्तान से क्या गुफटुगू हुई ये सब ट्राइवेट होगा लेकिन दुश्मन पर दबाव डालने की सूरत में इन्हें मराद की पेशकिश होगी और ऐसा ना करने पर इग्दामाद शामिल होंगे हम अफगानिस्तान में तशद्द में कमी देखना चाहेंगे लेकिन इसका इनिसार बड़ी हद तक पाकिस्तान पर होगा कि वो दुश्मन पर दबाव डाले अगर तालिबान को पना दे कर मज़ीद पर अपने देगा तो हमारे सामने एक और मुश्किल साल खड़ा है लेकिन हम दुश्मन पर दबाव डालेंगे और मैदान जंग में अफगान फोर्सेस ऐसा करेंगी क्योंकि दाइश को मश्री के वस्ता में शिकस्त का सामना है और अफगान स्पेशल फोर्सेस और अमरीका इसके खिलाफ बहुत सख्त जंग लड़े है ये रूस की जानब से खौफ पर मबनी तास्र पहलाने की एक कोशश है कि दाइश वस्ती एशिया के लिए एक खत्रा है इसलिए इसके मुकाबले के लिए तालिबान का हाथ मजबूत करना चाहिए तालिबान दाइश के खिलाफ मौसर साबित नहीं हो रहे बलकि ये अमेरिकन अफवाज और अफगान एंटाइ टर्रियर्जम फोर्सिस हैं जो दाइश के खिलाफ कामयाब रही हैं और उसे शिकस्त देंगी पाकिस्तान के गबाली इलाके बाजोर एजनसी में सरहत पार से किये गए हमले में पाकिस्तान के कप्तान समेट सेकिरिटी फोर्सिस के दो एहलकार जाम बहुक हो गए हैं आईस पियार के मताबिक जवाबी कारवाई में दस मुबजिना शिद्ध पसंदों को भी हलाक कर दिया गया और पाकिस्तान समेट दुनिया भर से ताज़ातरीन खबरों के लिए हमारी वेबसाइट उर्दू वियोए.com पर जहां आपके लिए बहुत से दिल्चस्प वीडियोज, मजामीन और फीचर्स मौजूद है जैसे जापान में सिगर्ट नोशी ना करने वालों को सालाना इजाफी चुटिया देने के बारे में एक फीचर जो इस वक्त हमारी वेबसाइट पर बहुत शौक से पढ़ा जा रहा है और दिल्ली का शमार खवातीन के लिए दुझा के खतरनाक तरीन बड़े शहरों में होता है दिल्ली की खवातीन के तासुराद हम पेश करेंगे आज के शो में आगे चल कर और हमारा आफ़तावार सेगमेंट मेडि इन पाकिस्तान भी शामिल है आज के शो में लेकिन पहले वर्ल्ड वियू जिसमें शामिल होती है वे लक्मामी खबरों के चल किया इतवार के रोज आने वाले शदीद जल्जले से एरान और एराक में 336 से जाएद अफराद हलाक हो गए हैं पबा होने वाली मारतों के मलबे से लोगों को निकालने की कोशिशे जारी हैं जबके हलाकतों में इजाफ़े का खच्छा जाहर किया जा रहा है सौधी सरबराही में बनाए का इताद है यमन में बन्याद इन्सानी जरूडियात की तरसे लिकीनी बनाने के लिए यमन हुकूमत के जेरे इंतिजाम इलाकों के कुछ हवाई अड़ों रपोर्स को दुबारा खोलने का एलान किया है लबनान के साबिक वजीरियाजम साध हरीरी का कहना है कि वुचल सौध यरब से वापिस लबनान जाएंगे दूसरी जाने लबनान के सदर का कहना है कि उन्होंने अभी तक साध हरीरी का स्तीफ़ा मनजूर नहीं किया हाल ही में बंगलादेश में रोहंगिया कंटो का दोरा करने वाले क्वामिन उपहिदा के आला उखदेदार का कहना है कि वो मियानमार में फाउच की जानिक से जल्म जिन से ज्यातियों तश्यद्द के मामलात को इंटरनाशन क्रिमिनल कोड में उठाएंगे दूसरी जाने पियानमार फाउच ने रियासत राखिन में रोहंगियांस के खिलाफ आपरेशन के सरब राज जनरल को कोई वज़ा बताए बगएर बरतरफ कर दिया है हल ही में थॉम्सन रॉइटर्स फांडेशन के एक सरवे के मताबिक खवातीन के खिलाफ सिन्फ की बन्याद पर जराइम के इतबार से भारत के शहर दिल्ली और ब्रजिल के शहर सावपालो को सबसे खतरनाक मेट्रोपॉलिटन्स करार दिया गया दिल्ली के खवातीन इस सरवे के नतीजे से कितनी मतविक हैं जानने की कोशिश की है रितल जोशी ने दिल्ली सबसे गेर महफूज शहर तो नहीं लेकिन जिंसी हरासियत के मौज़ू पर बहस रिपोर्ट होने वाले केसिस की तादाद और इस पर उठाए जाने वाली आवाजों की शुनवाई दिल्ली में निस्पतन ज्यादा है ये आवाजें और भी ज्यादा बुलंद उस वक्त हुई जब 2012 में दिल्ली में एक चलती बस में बेहत खौफनाक रेप केस हुआ नतीजतन कानून में तबदीली लाए गई और दिल्ली में छे पास्ट्रैक अदालतें खायम की गई लेकिन हालात ज्यादा नहीं बदले जब भी आप सड़क पर निकले आप एक शोपीस की मानिद होते हैं लोग आपको हर हाल में घूरते हैं भारत में जरायम के मजमुई आदाद और शुमार जमा करने वाले सरकारी इदारे के मुताबब 2016 में दिल्ली में खावातीन के खिलाफ जरायम की शरहा तकरीबन 184 पीस अथी जो पूरे भारत में सबसे ज्यादा थी साल 2015 में दिल्ली में 2210 खावातीन जिंसी ज्याद्ती का निशाना बनी 5412 पर जिंसी ज्याद्ती के इरादे से हमला किया गया 1128 खावातीन का हरासान करने के लिए पीछा किया गया 1497 मामलों में खावातीन की तोहीन करने की कोशिश की गई दिल्ली में किसी को डर नहीं लगता लोगों को लगता है कि वो कुछ भी कर दे किसी महिला के साथ ये सिस्टम उसका कुछ बिगार नहीं पाएगा निजाम पर एतमाद की यही कमी वृष्टी डे जैसी हर खातून को मचबूर करती है कि वो अपनी हिपाज़त का खुद हयाल लगते है दिल्ली में रहना है तो हमें बच्पन की जिखाया जाता है कि साथ बज़े से पहले पहले घर आ जाना है अगर आपको अपने फ्रेंज के साथ पाटी करने जाना है तो आपका भाई जा सकते है लेकिन आप नहीं जा सकते हो जंबा रास्ता तै करना है माहिरीन का कहना है कि जैसे जैसे घर से निकल कर काम करने और शेहर की जिन्दगी का हिस्सा बनने वाली खावातीन की तादाद में इसाफा होगा भारत जैसे मार्शों की पेट्रियाकल सोच में भी मस्पत तबदीली आएगी पाकिस्तान में एक दौर था जब लड़कियों के जहेज में सुचे गोटे के मलबुसाथ रखे जाते थे पिलकुल लेकिन आज चांदी और सोने से बने गोटे को खरीदने वाले कम और बेचने वाले जादा मिल जाते हैं मिलकुसारा और मेडिन पाकिस्तान में आज हम जाएंगे लाहौ जहां के कदीम बाजार रंग महल में और देखेंगे सुचे गोटे की कहानी सुचा गोटा वो है जो छालस चांदी उसमें इस्तमाल होती थी फिर उसमें जब उसको गोड करते थे उपर सोने का और जो आना वो पानी चराते थे इंडिया के कारीगर यहां पाकिस्तान बनने से पहले आये थे, उन्होंने यहां यह गोटे का काम शुरू गिया थी। मेरे सास में सुच गोटे का सुच चड़ाया, लेकि मैं मने अभी तक रखा हुए कि मेरी बेटी की शादिय को तो मैं इसको बहुत हूंगा, वो अभी तक ऐसे हैं, ना वो काला हुए है, ना वो फराब हुए है। मेरे आकर काम कर रहा हूं। 20 रवे तोला, 22 रवे तोला चांदी हो थी जब जाद में काम शुरू कर रहा थी। तो अब तो चांदी का रेटा 800 रवे तोला, खटी टैब मशीन है यह। उसके अंदर यह तार बगारा लगा जते हैं, जो कुछ बेले साइश के अंदर गुले लगते हैं, जो उसमें तार परो के तो फिर इसको हम चलाते हैं। मिर्च कहते हैं, बर्फि कहते हैं, पान कहते हैं, तुतिया शिरफि इस तराइट की बहुत सारी जो है ना वो शेकले बनाते थे तो इसलिए लोग ज्यादा जो हैना वो बारी से बारी जो हैना वो जेवर और चेस्चे काम बनाते हैं जो आड़रा रहे हैं वो उससरफ वो जो हमारे सियासी गढ़ाने से तलग रखने हैं जो आती है खड़ीदार तक्रिबर ने एक से दो परसंट रहे हैं एंडर्ट में से और बाकी संथाटिक यूज सकर रहे हैं संथाटिक यह होता है कि उसका पो रिफंड कुछ नहीं अपना मठी काम बहुत काम रही हैं इतना लिए हैं इतना बादे बीज में से चांदी पीतरा हम दादा होते हैं इतना चांदी हैस में उसका हमको पैसे लेते हैं बादे इंको जला लेते हैं जला गे चांदी लगा लेते हैं जिन्होंने आजिते नहीं बेचे बना गे रखे हूए हैं उनके दादा पर दादा गभी निकलाते हैं वो यहां पे बेच के अच्छी पैसे क तक श्टार्फ होगा बहुत ही कलर्फूर कहानी की लाहॉर से ये था आज का वियो 36C आपकी फीड़बैक का हमें इंतजार रहेगा इसके लिए आए हमारे फेस्बुक पेज़ पर अड्रेस है facebook.com और हमसे राप्ते के लिए हमारा twitter handle है साकिब अलिस्लाम और सारा जमान को अजाज़त दीचिये हवा नाइस इवनिंग झाल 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 झाल